आगति आप सभी के मेरी यूटूब चैनल ऑनलाइन जेके क्लासेस में इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ जो विद्यार्थी 22 में पास किये हैं मैट्रिक और इंटरमेडियेट उनके लिए जो मुख्यमंत्री बालक बाली का प्रसाहन रासी योजना का जो इसकीम चल आने जा रहा हूँ आपको गूगल में टाइप करना है मेगासफ्ट चलिए यहाँ पर टाइप कर दे रहा हूं मेगासफ्ट टाइप करने के बाद आपको यह जो पहला लिंक आ रहा है मेगासफ्ट.bih.nic.in इस पर आपको क्लिक करके स्वाफट्वेयर आगे बढ़ ज़ना है ठीक है क्लिक करने के बाद यहां पे यह इसका ओफिशियल विबसाइट ओपेन हो चुका है मेगा सॉफ्ट एजुकेशन डिपार्टमेंट बिहार यहां पे आपको डेक्स्टप मोड में मोबाइल बुकर लेना है डेक्स्टप मोड में कर ले रहा हूं ताकि अच्छे से व योजना 22 के लिए अवेधन करें मुख्यमंत्री कन्या उत्थान योजना मुख्यमंत्री बालिका माधिमिक प्लस टू यानि की 10 प्लस टू यह इंटरमेडियेट के लिए होगा प्रसाहन योजना के लिए 22 के लिए अवेधन करें यहां पे दो अपडेट कर दिया गया है य चलिए मैं आपको बता जाता हूं यहां पर आपको क्लिक करना है इस वाले पर जो 10,000 रुपे आपको मिलेगा मैट्रिक पास हैं बालक हो बालिका हो दो एरबाइस में तो आपको 10 रुपे रासी दी जाती है प्रोसाहन के लिए अगर आप इंटर्मीडेट पास हैं तो आपको सिर्फ बालिका को मिलता है बालिका प्रोसाहन योजना 25,000 रुपे मिलता है अब यहां पर देखें एक कल्यान मुख्यमंत्री बालिका बालक प्रोसाहन योजना यह ओपन हो चुका है यहां पर देखिए पूरा इंपर्टेंट आपको portal पर क्या करना होगा, registration करना होगा, आप खुद से भी कर सकते हैं, आपके पास mobile है, laptop है, PC है, कुछ भी है, तो आप खुद से भी आप अपना registration कर सकते हैं, registration किस परकार करना है, तो यहाँ पर देखिए link दे दिया गया है, important link, यहाँ पर student list for new registration, list भी दिया गया है, and payment done, student list, check your name in list, आप अपना list में नाम check कर सकते हैं, और किसी परकार की कोई any query हो, किसी परकार की कोई doubt हो, तो आप इस पर mail करके आप जनकारी ले सकते हैं, ठीक है, देखिए, यहाँ पर पूरा आप इस notification को पढ़ ले, आपको सबसे पहले registration करना होगा, तो registration करने के लिए आप क् apply for, apply for matrix 222 exclusive only, तो यहाँ पर आपको click करना है, जो pass हुए है, ठीक है, यह आपका link नहीं है, link यहाँ पर दिया गया है, student registration के लिए यहाँ पर student पर आएंगे, ठीक है, सबसे उपर में यहाँ पर जो student का दिया गया है, आप इस पर registration for student पर click कर देंगे, चलिए मैं click कर देता हू click करने के बाद जैसा, एक नई window open हो जाएगी, आप थोड़ा इंतिजार कर लें, थोड़ा सा इंतिजार कर लेंगे, तो फिर एक नई window open हो जाएगी, इसमें आपको अपना personal detail डालना होगा, किस परकार से डालना है, मैं आपको बता देता हूँ, चलिए देखे, यह open हो चुका है, यहाँ पे देखे कितने step दिये गए है, पहला में student registration करना है, दूसरा में department and bank verification, और तिसरा में apply for scholarship and finalization, और चौथा step रहेगा district verification, यानि कि इन चार step को follow करना हो आपको, और यह चारो step अगर आपका complete हो जाता है, तो आपको अपना प्रसाहन रासी आपके bank खाते में देखने को मिल जाएगी, अब यह कैसे करना है, देखिए यहाँ पे दिया गया है, click here and read the important instruction carefully before filling of the online application, online application form भारने से पहले आप इस instruction को carefully साओधानी से पुरवक पढ़लें, तब इस form को fill up करें, तो सबसे पहले आपको registration करना है, student registration, अब इसको कैसे कर करना है, यहाँ पे देखिए जितना भी tick है, आपको tick कर देना है, सब पे click करके, मतलब आपको click करके और यहाँ पे continue पे click कर देना है, continue पे click करेंगे, तो देखिए कैसा option आता है, मैं आपको आगे ले चलता हूँ इस window से, चलते हैं, यहाँ पे continue पे मैं click कर दिया हूँ, continue पे click करेंगे, तो एक नई window open हो जाएगी, जिसमें आपका देखिए personal detail आ जाएगा, यहाँ पे देखिए क्या दिया गया है, student registration detail only for BSEB, बिहार secondary education board, जो आपका BSEB है, बिहार board जो है, 10th pass student of 2022, जो 10th pass की है, student 1222 में सिर्फ उनी के लिए है, प्रोसाहम रासी यह हर साल दी जाती है, जो बच्चे matrix में pass करते हैं, ठीक है, अब यहाँ पे बात करते हैं, registration number की, तो registration number यहाँ पे आपको डाल देना है, जो आपका जो बिहार board का admit card मिला होगा, या पंजियन संख्या जिसे हम लोग बोलते है, registration number, ठीक है, आपको इसमें डाल देना है, फिर अपना नाम डाल देना है, फिर अपना date of birth डाल देना है, जितना marks आपका 10th में आया हुआ है, यहाँ पे डाल देना है, total opt in marks जो आपका आया हुआ है, उसके बाद category आप चूछ कर लेंगे, उसके बाद division चूछ कर लेंगे, कौन सा division है, first division आए है, second division अपना gender select कर लेना है अधार number डाल देना है फिर date of birth डाल देना है verify number अधार number यहाँ पर verify अधार number करेंगे तो आपके mobile पर OTP जाएगा उस OTP को आप यहाँ पर डाल देंगे तब का अधार number जो होगा verify हो जाएगा ठीक है उसके बाद आप अपना mobile number डाल देंगे फिर अपना email ID डाल देंगे यहाँ पर भी OTP आएगा generate OTP for mobile OTP मोबाइल को verification करेगा फिर आपका email ID verify होगा OTP के थुरू ठीक है आपको step by step मैं आपको बता दे रहा हूं उसके बाद आपको अपना bank का detail डालना है bank का IFC code जो अपने खाता खुलाया होगा आपके नाम से होना चाहिए क्योंक उसके बाद bank name डालना है bank name डालने के बाद आपका bank account number डालना है फिन confirmation के लिए दुबारा आपको bank account number डालना है फिर आपको यहाँ पे क्या करना है preview पे click करना है preview करेंगे तो आपको आपको दे देगा एक receipt क्या preview होगा वहाँ पे उसको print outer के रख लेंगे यह जब आप भर द file या email डी दोनों पर आपको user ID और password मिलेगा जिसको आप डालेंगे तो आप आगे का form fill up कर सक कर पाएंगे जैसे कि मैं आपके दिखा रहा हूं देखिए कि जो यहाँ पे step दिया गया है मैं आपको दिखा दे रहा हूं जो यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूं रोग जाईए थोड़ा से बेट करें जो यह आपका मैं यहाँ पे क्लिक कर दे रहा हूं registration के लिए जितना मैंने बताया है उसके बाद में बता रहा हूं ठीक है यह open हो रहा है open होने के बाद यहाँ पे एक नई window open हो जाएगी थोड़ा time ले रहा है खुलने में थोड़ा वेट कर लें तो देखिए यहाँ पे student registration आपका हो जाएगा इस तरीके से जैसे मैंने आपको बताया है आप step by step follow करें विडियो के एक बार दो बार तीन बार देख लें आप असानी से अपने mobile में अपने laptop में घर बेटे खुद से कर सकते हैं उसके बाद देखिए department and bank verification होगा यह दूसरा step है जब यह आप नहीं करेंगे आपको registration करके छोड़ देना है सिर्फ आपका काम क्या है registration करना है registration करके उसके बाद bank और department आपका verification होगा verification होने के बाद आपके mobile और email id पर एक user id और password आजाएगा उसको आपको डालने के बाद यहाँ पर apply for scholarship and finalization पर click करेंगे तो आपका form fill up करना होगा district verification होगा और इसी प्रकार से आपके खाते में आपका प्रोशाहन रासी आ जाएगी तो I hope आपको यह पूरी जनकारी समझ में आ गई होगी अब बात कर लेते हैं कन्या उठान योजना के लिए यह तो हो गया आपका matrix pass यह पहला हो गया मैंने बता दिया मुख्यमंत्री बाल साहन रासी के लिए इस पर आपको क्लिक करना है तो देखिए क्या आपको interface नया देखने को मिलेगा इस पर आप क्लिक करेंगे तो क्या देखने को मिलता है इसको देख लीजी आप चलिए यह open हो चुका है यह open हो चुका है इसमें आपको क्या करना है इसके लिए भी आपको जनकारी पाने के लिए बिहार से संबंदी जितने भी नई स्कीम आती है कोई भी नया जनकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं बेल लाइंक उनको प्रेस कर ले ताकि कोई भी मैं वीडियो अप्लोड करूँ तो आपको सबसे पहले देखने को मिल जाए मैं इसका वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा आप वहां से डाइरेक्ट यहां पर पहुंच सकते हैं तो प्लीज वीडियो को लाइक करें